The difference between did and have in English grammar. आज के इस वीडियो में did और have के बीच अंतर सीखेंगे, कैसे इसका प्रयोग किया जाता है। दोनों सिमिलर हैं, अलग अलग तरीके से कैसे प्रयोग होगा। यूज ऑफ did, did का मतलब है कोई काम किया तो था, और इस सेंटेंस को कहा जाता है एम्फेटिक सेंटेंस, जहां पर did का प्रयोग किया जाएगा। जैसे मैंने उससे बात किया तो था, इसका पहचान है कोई काम किया तो था। जैसे I did talk to him, मैंने उससे बात किया तो था। रवि अंग्रेजी सीखा तो था, तो Ravi did learn English, Ravi अंग्रेजी सीखा तो था। उसने स्टेज पर अंग्रेजी बोला तो था, उसने स्टेज पर अंग्रेजी बोला तो था, तो सेंटेंस बनेगा। अब उसने लिखा हुआ है तो उसने के लिए लिखा जाएगा he, he did speak English on the stage, उसने स्टेज पर अंग्रेजी बोला तो था। हम लोगों ने किताब पढ़ा तो था, we did read the book, हम लोगों ने किताब पढ़ा तो था। यहाँ पर एम्फेसाइज देते हैं। अब किसी ने कहा तुम लोग किताब नहीं पढ़ा था, तो हम लोगों ने बोला हम लोगों ने किताब पढ़ा तो था, we did read the book. मैं स्कूल गया तो था, तो सेंटेंस बनेगा I did go to school, I did go to school, मैं स्कूल गया तो था। इसमें सबसे पहले सब्जेक्ट होगा, इसके बाद did होगा, इसके बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, इसके बाद ऑब्जेक्ट होगा और सेंटेंस का पहचान होगा कोई काम किया तो था। यूज ऑफ did, इसका मतलब है क्या किया, ये सेंटेंस इंट्रोगेटिव बनेगा। अब कैसे बनेगा वो देख लेते हैं। जैसे क्या हम लोग पत्र लिखे, did we write a letter, यहाँ पर did प्रयोग किया गया है। क्या रवि और सुमन बाजार गया, did Ravi and Suman go to market. उन लोगों ने कब मैच जीता, when did they win the match, यहाँ भी did का प्रयोग किया गया है। प्रिया ने कब खाना पकाई, when did Priya cook food. तो ऐसे sentences बनाए जाते हैं। तो कुछ sentences हैं जहां पर कि आप did का प्रयोग पहले कर लेंगे, फिर आप सब्जेक्ट यूज करेंगे, फिर वर्ब का first form plus object plus question mark. कुछ तो ऐसे मिलेंगे और कुछ ऐसे मिलेंगे कि या did से पहले आप डब्ल्यू एच वर्ड का यूज करेंगे, जैसे when, why, how, who, whom, ये सभी डब्ल्यू एच वर्ड है। इसके बाद did का प्रयोग करते हैं। यूज ऑफ did means कोई काम किया, जैसे तुम लोगों, तुम लोग बहुत सारे काम किया या तुम लोगों ने बहुत सारे काम किया, you did many works, you did तुम लोगों ने किया, मैनी वर्क्स बहुत सारे काम। वे लोग नौकरी किए, they did a job, they did a job, वे लोग नौकरी किए।
अब अगला सेंटेंस है कि did versus have, जहां पर हम अक्सर कंफ्यूज करते हैं। उसने स्टेज पर अंग्रेजी बोला, he spoke English on the stage. उसने स्टेज पर अंग्रेजी बोला है, he has spoken English on the stage. तो दोनों में अंतर क्या है? अगर मैं सेंटेंस को नेगेटिव बना दूं कि उसने स्टेज पर अंग्रेजी नहीं बोला, तो इस सेंटेंस में यूज किया जाएगा did not speak. Did not speak मतलब उसने अंग्रेजी स्टेज पर नहीं बोला। दोनों में अंतर ये है, ये बताता है पास्ट के इंसिडेंट को, पास्ट की घटना को बताने के लिए इस सेंटेंस का प्रयोग किया जाता है। और इसका हम प्रयोग कर रहे हैं यहाँ पर कि रिसेंट में कोई काम कंप्लीट हुआ है, रिसेंटली कोई काम कंप्लीट हुआ है, उसे दिखाने के लिए हम हैज या Have का प्रयोग करते हैं। मैंने खाना खाया, I ate food. मैंने खाना खाया है तो सेंटेंस बन जाएगा I have eaten food. दोनों में अंतर यही है कि ये बताता है रिसेंट एक्शन को, रिसेंट, रिसेंटली कोई काम कंप्लीट हुआ है, और ये बताता है पास्ट के इंसिडेंट को, पास्ट की कोई घटना को, पास्ट के कोई काम को। Did versus Have, जैसे मैंने एक पत्र लिखा, I wrote a letter, ये पास्ट के इंसिडेंट को बताएगा। मैंने एक पत्र लिखा है, I have written a letter, ये बताता है रिसेंट की एक्टिविटी को, रिसेंट के एक्शन को जो फिलहाल कंप्लीट हुआ है। Did और Have के कुछ स्ट्रक्चर हैं जो काफी ज्यादा यूजफुल हैं। ये हो गया पास्ट इंडेफिनिट के स्ट्रक्चर और ये हो गए प्रेजेंट परफेक्ट के स्ट्रक्चर जो काफी यूजफुल है। एक सेंटेंस को हम छह तरीके से बनाते हैं, अलग-अलग तरीके से, अलग-अलग इसका मीनिंग होता है और स्पीकिंग में इसका सभी तरीके प्रयोग किए जाते हैं। Use of Have, Did का प्रयोग आपने सीख लिया। अब समझते हैं Have का प्रयोग। इसका मतलब है कोई काम खाना या कोई चीज खाना या कोई चीज पीना, दोनों सेंस में प्रयोग करते हैं, जिसे खाता है या पीता है। वे लोग पिज्जा खाते हैं, they have pizza. यहाँ पर Have का मतलब है खाना, जो कि आप जनरली ईट का प्रयोग करते हो, उस जगह पर आप Have का प्रयोग कर सकते हो। तुम आम खाते हो, you have a mango, you have a mango, तुम आम खाते हो। यहाँ पर Have के जगह पर जनरली आप यूज करते हो ईट। मैं चाय पीता हूँ, I have tea या I have a tea. Have के जगह पर यूज करते हो आप टेक, लेकिन यहाँ पर Have का प्रयोग कर सकते हो। जैसे मैं पानी पीता हूँ, I have water, generally बोलता हूँ I drink water.
हम लोग खाना खा रहे हैं, we are having food. Generally बोलते हैं वी आर ईटिंग फूड। तो ऐसे ही सेंटेंसेस कई सारे बना सकते हैं हैव की मदद से। Have, have मीन्स पास है, यहाँ पर बताया जाता है पोजीशन कि कोई भी काम करने, मतलब कोई भी चीज मेरे पास है, मैं कोई भी चीजों का ऑनर हूँ। उन लोगों के पास बहुत सारे दोस्त हैं, कोई भी रिलेशन दिखाने के लिए भी प्रयोग किया जाता है। इससे बोलता हूँ कि मेरे दो बहनें हैं, मेरे दो भाई हैं, तो यहाँ पर रिलेशन दिखाते हैं। दोस्त हैं तो ये भी रिलेशन दिखा रहे हैं, तो यहाँ पर भी हैव का प्रयोग किया जाएगा। जैसे they have a lot of friends, उन लोगों के बहुत सारे दोस्त हैं। उन लोगों के पास कई सारी कलमें हैं। यहाँ पर आप ऑनर दिखा रहे हैं कि कलमों का जो मालिक है वो कौन है, तो भाई वे लोग हैं। तो सेंटेंस बनेगा they have many pens. तो हैव का मतलब है कोई भी चीज से पास है, हैव का मतलब है कोई भी चीजें पास है। मेरे पास एक कार है, तो कार का ऑनर कौन है, कार का मालिक कौन है, तो मैं ही हूँ। तो सेंटेंस बनेगा I have a car. Use of have means कोई काम कर चुका हूँ। जब कोई काम कर चुका हूँ तो हैव का प्रयोग किया जाता है। जैसे वे लोग आम खा चुके हैं, they have eaten a mango. यहाँ पर जो ईटन है, शायद तो आप यहाँ पर हैड का प्रयोग कर सकते हैं कि they have had a mango, वे लोग आम खा चुके हैं। लेकिन यहाँ पर ईटन का मतलब है खाना, कोई काम कर चुका है उसे दिखाने के लिए हैव का प्रयोग करते हैं। हम लोग पत्र लिख चुके हैं, we have written letter, we have written a letter, हम लोग पत्र लिख चुके हैं। जो थोड़ी देर पहले मैंने आपको समझाया था कि कोई आपके रिसेंट एक्शन को दिखाता है, कोई आपके, अ, कोई आपके रिसेंट एक्शन को दिखाता है और कोई आपके पास्ट के इंसिडेंट को दिखाता है। तो रिसेंट एक्शन को दिखाने का काम हैव से होता है और डिड से होता है, या फिर आप कह सकते हैं कि we to से होता है। ये बताता है पास्ट के इंसिडेंट को। तुम लोग खाना पका चुके हो, you have cooked food. मैं मोबाइल खरीद चुका हूँ, I have bought a mobile. कोई काम कर चुका हूँ, इसका पहचान ये है, सिर्फ आपको ये दिख जाए या कोई काम कर लिया है या ली है ये भी दिख जाए, वहां पर आप हैव का प्रयोग बेझिझक कर सकते हो। यूज ऑफ हैव बीन, इसका मतलब है किसी समय से कोई काम कर रहा है, किसी टाइम से कोई काम कर रहा है। जैसे तुम दो महीनों से अंग्रेजी सीख रहे हो, you have been learning English for two months, यहाँ पर हैव का प्रयोग किया गया है। ये सेंटेंस है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। हम लोग बचपन से क्रिकेट खेल रहे हैं, we have been playing cricket since childhood.
मैं पांच सालों से यहाँ काम कर रहा हूँ। I have been working here for five years. तो आप ऐसे sentences बना सकते हैं have की मदद से। So guys, thanks for watching. That's all for today.